साथियों, कांग्रेस के परिवार के सामने जो भी खड़ा हुआ उसके पीछे पूरी दुनिया में फैले अपने रागदरबारियों को लगा देते हैं। अब सरदार साहब के बाद मोरारजी भाई की बारी आई और आज इनके निशाने पर आपका ये चौकीदार है। दो दशक से मुझे निरंतर कैसे गालियां दी जा रही हैं, इसके गवाह आप हैं। यही किया नहीं इन लोगों ने, झूठे आरोप लगाए कि नहीं लगाए, दिन रात गंदी हरकतें की कि नहीं की। लेकिन अब कांग्रेस सारी सीमाएं तोड़ने पर अड़ गई है। कांग्रेस के नामदार ने पूरे ओबीसी समाज को, पिछड़े समाज को ही चोर कह डाला। Narendra modi से बदला लेने के लिए समाज के ईमानदार लोगों का इतना अपमान बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। साथियों, जब सिर्फ वर्ष वंशवाद ही विजन बन जाए, देश का डिवीजन यही उनका विजन हो, समाज का डिवीजन यही उनका विजन हो, तब गाली गलौज की नीति की ही उनके लिए एकमात्र सहारा बच जाता है। और कांग्रेस सिर्फ मुझे ही गाली देती है ऐसा नहीं है, गलती मत करना। कांग्रेस ने किसी को नहीं छोड़ा है। कांग्रेस ने गरीबों का यह कहकर अपमान किया कि गरीबी एक मानसिक अवस्था है। कांग्रेस के लोग नॉर्थ ईस्ट के पहनावे का अपमान करते हैं, उसको अजीबो गरीब बताते हैं। कांग्रेस की सरकार देश के बहुसंख्यक समाज को आतंक से जोड़ती है। हिंदू आतंक, ऐसी थियरियां बढ़ चढ़ करके दुनिया के सामने पेश करती है।